नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh Now recently आपने सुना होगा कि इंडिया का बढ़ता हुआ इंफ्लेंस माल्दीव के लिए खत्रा है यहाँ पर आप The Times of India का आर्टिकल देख सकते हैं इन्होंने लिखा है इंडिया's influence threat to sovereignty माल्दीवियन प्रेजिडेंट मुहम्मद मुईजू says while costing up to China वहीं एक दूसरा आर्टिकल है दा हिंदू का इन्होंने लिखा है a change for the worse on the rapid decline in India माल्दीव's ties इंडिया और माल्दीव के जो relation है ना इस वक्त वो काफी तेजी से बिगड़ रहे हैं वो भी किसके वज़े से जो माल्दीव के president है मुहम्मद मुईजू के वज़े से कैसे उनके चाइना के प्रती लगाओ के वज़े से मुहम्मत मोईजू सिर्फ इंडिया को छोड़कर पूरी दुनिया से दोस्ती कर रहे है सिर्फ इंडिया को छोड़कर तो इंडिया का रियक्शन क्या रहेगा इसमें वही हो रहा है इस वक्त आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक कोशन पूछूंगा तदोबा नेशनल पार्क होम टू टाइगर्स पैंथर्स एंड बियर्स इस फाउंड इन आपके उप्सन है असम, चांदपुर जोकी महराष्ट में है करनाटक या फिर तमिलनाडू कमेंट सेक्षन में उत्तर दीजिए, जिसका भी सही होगा, मैं उसे रिप्लाई कर दूँगा प्लस वीडियो के एंड में मैं आपको इसका आंसर बता दूँगा नाउ, ये है हमारा प्यारा भारत और भारत के साउथ में आपको मालदीव्स मिल जाएगा आज कल मालदीव्स के जो प्रेजडेंट है ना, ये गए हैं कहाँ, चाइना में चाइना से गोहार लगाने के लिए, और पिछले पांच दिनों से ये वहाँ है चाइना ने इनका काफी अच्छे से वेलकम किया और साथ में जब इनकी स्टेटमेंट आई, तो इन्होंने लिखा था मतलब बाद इनके सवरजिनिटी पर आ गई छोटा सा देश है, ना इनकी आर्मी कुछ, कुछ है नी इन पर इतना तूरिस्ट ने आये तो ये खतम हो जाए और बाद इनके सवरजिनिटी पर रखी है ठीक है, माल्दीवियन प्रेसिडेंट मुहमद मुईजू सेस वाइल कॉसिंग अप टू चाइना अच्छे है, आप मैंसे कितनों को ये नहीं पता होगा कि कॉसिंग मतलब होता क्या है ये होता है हाथ मिलाना जब माल्दीव की तरफ से ये स्टेटमेंट आया तो वही चाइना भी कहां पीछे रहता चाइना के अगवारों में भी ये छपा कि चाइना सेज फर्मली अपोजेस एक्स्टरनल इंटरफेरेंस इन माल्दीव्स एस मुईजू विंट सब विजिट इसका मतलब है कि चाइना भी कह रहा है कि माल्दीव्स के जो अंदरुनी मामले हैं उसमें इंटरफेरेंस मत करें इंडिया नहीं तो चाइना भी उस कंट्री का अपोस करेगा अब बात ही आती है कि मुईजू सिर्फ इतने काम के लिए ही चाइना गए थे असली मकसद तो कुछ और होगा हाँ भई असली मकसद था इनका सायद लोन मांगना सायद लेकिन लोन के नाम पर चाइना ने इनको एक टौफी भी नहीं दी लेकिन चाइना के लोग बड़े खुस होंगे वहाँ के सरकार भी खुस होगी कि इंडिया का बैठे बिठाए एक दुस्मन बन गया जो कि चाइना का दोस्त है वो भी इंडियन ओसियन में और वो भी इंडिया के ठीक बगल में मोईजू जब चाइना गए तो उन्होंने चाइना से FTA रिवाइफ करने की बात कही कि चलिए FTA हम दुबारा स्टार्ट करते हैं टॉक इसमें और जो हमालदीव्स का डेप्ट है डेप्ट क्राइसिस है उससे मालदीव्स को बाहर निकालते हैं लेकिन चाइना की तरफ से इस पर कोई स्टेटमेंट जारी नहीं हुआ है उसके अलावा हमारी मुवी इंडरस्ट्रीज की जो बॉड़ी है FWICE जो की फिल्मों को देखती है तो इसने अपील्स करी है इंडियन फिल्म मेकर से की आप मालदीव्स में जाकर सूट ना करिए आप इंडिया के ही कोई आइलेंड में जाएं वहां सूट करिए लेकिन बॉइकोट मालदीव्स कीजिए नाउ मैंने आपसे एक कोईशन पुछा था कि तदोबा नेशनल पार्क होम टू टाइगर्स पैंथर्स एंड बीर्स इस फाउंड इन तो इसका सही आंगसर है महाराश्ट का चांदपूर डिस्टिक यहां रफली टोटल 43 टाइगर्स है थैंक यू एंड हेव नाइस डे